दोस्तों नमस्कार, कैसे हो? आशा करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं manraj deewane की शादी कब किससे हुई है, प्रियंका या सुनीता। तो दोस्तों बने रहे वीडियो के साथ, वीडियो को अंत तक देखते रहिए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों पहले हम बात करेंगे प्रियंका की। प्रियंका और manraj deewane का बोर कहा मिले। manraj deewane की लव स्टोरी की बात करें तो ये अपने घर का गुजरा करने के लिए सवाई माधोपुर रोड की डेयरी प्रोडक्ट की गाड़ी थी और तब प्रियंका कॉलेज हो जाती थी, वो भी माधोपुर में। दोस्तों प्रियंका जीप या बस गई थी के माध्यम से माधोपुर कॉलेज जाता था, लेकिन किसी कारण से उसको स्टैंड पर कोई गाड़ी नहीं मिली या बस छूट गई। तब तक मनराज दीवान परी प्रोडक्ट की गाड़ी लेकर माधोपुर जा रहा था, तब उसकी मुलाकात manraj दीवाना से हो गई। दोस्तों बाद में manraj दीवाना ने उसको लिफ्ट दी, फिर मनराज दीवाने ने अपने मन की बात प्रियंका से कह दी और इसकी मुलाकात वहीं से शुरू हो गई। दोस्तों हम प्रियंका की बात करें तो ये manraj दीवाना की गर्लफ्रेंड है, जिससे मनराज बहुत बेपनाह मोहब्बत करता था। दोस्तों इसी की वजह से आज manraj दीवाना सुपरस्टार बन गया और भारत के कोने-कोने में छा गया। प्रियंका क्या करती है? भाइयों अगर हम ये जाने कि manraj दीवाना की गर्लफ्रेंड क्या काम करती है तो दोस्तों वो भी बूंदी जिले में एक कांस्टेबल है और वो एक सरकारी पद पर आसीन है। क्या प्रियंका की शादी होती है? दोस्तों हम उस बेवफा लड़की की शादी की बात करें तो इसकी शादी किसी और के साथ हो चुकी है। दोस्तों मुझे इसके पति पूरे खानदान का पता है, लेकिन क्षमा करना ऐसे किसी का नाम लेना ठीक नहीं है, इसलिए मैं उनके किसी परिवार के सदस्य का नाम नहीं लूंगा। और वो मुलाकात प्यार में बदल गई। दोस्तों अगर हम मनराज की इस महबूबा के गांव की बात करें तो manraj दीवाने से लगभग 8 किलोमीटर दूर है। दोस्तों ये सवाई माधोपुर की एक तहसील चौथ के बरवाड़ा के गांव से है। क्षमा करे, गांव का नाम लेना उचित नहीं होगा। दोस्तों प्यार में धोखा खाने के बाद manraj दीवाना की शादी घर वालों ने करवा दी। manraj दीवाना की पत्नी का नाम सुनीता है और वे हाउस वाइफ है। manraj दीवाना के परिवार में कौन है, हम जाने कि manraj दीवाने के परिवार में कौन-कौन है। तो दोस्तों जब manraj दीवाना छोटा था तब इसके साथ बहुत ही दुखद घटना हो गई थी। दोस्तों क्या हुआ कि इसके बचपन में इसकी मां गुजर गई। दोस्तों आज की बात करें तो दो भाई और एक बहन है दोस्तों, और उसकी बीवी और उसकी एक लड़की भी साथ है।